हेलो एवरीवन, मैं manish kumar आप सभी लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो थंबनेल देख के आप लोगों को आइडिया तो लग ही गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग क्या बात करने वाले हैं। हर एक वीडियो के कमेंट सेक्शन में एक ही चीज़ भरा पड़ा था और वो है कि पैकेज कितना मिलेगा, पैकेज कितना मिलेगा। और ये और एक और क्वेश्चन भी था कि प्रोजेक्ट कहाँ से करें। तो ये दो चीज़ें बहुत ज़्यादा पूछा गया है। तो चलिए हम पहले वाले क्वेश्चन को आज एड्रेस करते हैं कि पैकेज कितना मिलेगा और प्रोजेक्ट के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं। तो देखो, जो हमारा पैकेज डिसाइड होता है उसके लिए हमें मल्टीपल फैक्टर्स को देखने पड़ते हैं और उन्हीं सारे फैक्टर्स के बारे में आज बात करने वाले हैं और एक रफ आइडिया देंगे कि हमारा पैकेज कहाँ से लेके कहाँ तक जा सकता है, किस कंपनी के लाइक कंपनी के बेसिस पे कि सर्विस बेस्ड है, प्रोडक्ट बेस्ड है, देन फैंजी है, सारी कंपनीज के बारे में थोड़ी बहुत एक ओवरऑल आइडिया लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फैक्टर नंबर वन से। जो सबसे हमारा पहला और इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है हमारा माइंडसेट। अब ये आप लोगों को यहाँ पे लग रहा होगा माइंडसेट क्यों मैंने ऐड किया, तो ये वाला आप यहाँ पे जहाँ पे भी इधर या इधर मैं स्क्रीनशॉट लगाने वाला हूँ, ये स्क्रीनशॉट देखो आप। तो यहाँ पे आपको कमेंट सेक्शन में देखने को मिल रहा होगा कि इन्होंने क्या रिप्लाई किया है, भाई मेरे 30 लाख गूगल करने का लोगे क्या। यहाँ से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि किस तरह की इनकी माइंडसेट है। इनको लगता है कि सबको मजदूरी करनी चाहिए, 2 4 5 लाख लेके बैठे रहना चाहिए, क्योंकि हम तो सिर्फ गूगल करने के लिए बैठे हुए हैं, यहाँ पे गूगल करके ही सारा पैसे उठा रहे हैं। और ये बोलते हैं कि 10 साल का एक्सपीरियंस होता तो 30 लाख जो मेरा पैकेज है वो मतलब इतना नहीं है, कम ज़्यादा है, मैं एग्जैक्ट नहीं बताता हूँ। तो 10 साल के एक्सपीरियंस पे होता तो ये फिर जस्टिफाइड था। तो यहाँ से मैं बताना चाहता हूँ कि ये है हमारा माइंडसेट का गेम कि यहाँ पे अगर आप सोचोगे कि आपको आप आपके लिए 5 लाख एनफ है तो 5 लाख में ही आपकी दुनिया सिमट जाएगी। अगर 10 लाख सोचोगे तो 10 लाख में ही सिमट जाएगी। तो कभी भी ये नहीं सोचो कि हमें इतना ही मिल सकता है, हमेशा हायर सोचो। अगर जैसे मान लो कि अभी फ्रेशर्स हो तो फ्रेशर्स में हम अगर मान लो कि अभी सोच रहे हो कि 5 लाख से 10 लाख मिलेंगे, लेकिन अगर वही चीज़ अगर फैंजी वाले में फोड़ दो इंटरव्यू को तो वहाँ पे 25 लाख और 30 लाख भी मिल जाते हैं, वो भी वो भी बिगिनर को। अभी मैं एक इंसिडेंट बताता हूँ। मेरा एक भैया है जो कि एस डी में गया है, उसका स्टार्टिंग पैकेज था 24 एल पी ए, और एक मेरा दोस्त है जिसका स्टार्टिंग पैकेज था 55 एल पी ए। तो आप ये नहीं जस्टिफाई कर सकते कि सिर्फ गूगल करने के लिए 30 लाख लोगे या क्या लोगे। तो यहाँ पे हमेशा सबसे पहला फैक्टर है माइंडसेट। अगर 5 लाख सोचोगे तो 5 लाख में ही सिमट जाओगे, 10 लाख सोचोगे 10 लाख में ही सिमट जाओगे। हमेशा बड़ा सोचो। ये तो सभी लोग बोलते आए हैं, लेकिन इंप्लीमेंट बहुत कम लोग करते हो। तो आज बता दे रहा हूँ कि थोड़ा कर भी लिया करो इंप्लीमेंट, ठीक है। तो सबसे पहला फैक्टर हो गया। अब दूसरा फैक्टर की बात कर लेते हैं। दूसरा फैक्टर है हमारा कि ईयर ऑफ एक्सपीरियंस क्या है आपका। तो हो सकता है कि अभी आपका ईयर ऑफ एक्सपीरियंस कम होगा, 1 साल होगा, 1.5 साल होगा, 2 साल होगा, ठीक है। तो जब एक्सपीरियंस कम होता है तो वहाँ पे देखी जाती है लास्ट जो हमने सैलरी उठाई है। तो जैसे मान लो कि हमारे जो टॉप 4 सर्विस बेस्ड कंपनी है टी सी एस, इन्फोसिस, इसमें जो हमारा एवरेज पैकेज होता है 4 से 4.5 लाख होता है, करेक्ट। तो यहाँ पे अगर आप एक स्विच कर रहे हो तो आप आराम से एक्सपेक्ट कर सकते हो 4 टाइम्स मिनिमम, मैं बोल रहा हूँ कि आप 4 टाइम्स तक खींच के ले जा सकते हो। यही होगा कि आपको स्टार्टिंग में नहीं मिलेगा, तो आपको स्टार्टिंग में क्या करना है कि आपको फोर पॉइंट फाइव है तो उसको नाइन करना है, नाइन का फिर ट्वेल्व, थर्टीन, फिफ्टीन, एटीन, इस तरह से आपको ग्रो करना है। अब डायरेक्ट अगर फोर पॉइंट फाइव से एटीन मांगोगे और हो सकता है कि हम लैडर पे धीरे धीरे चढ़ते हैं ना, तो उस केस में आपका नंबर हो सकता है कि स्टार्टिंग में कम हो, लेकिन धीरे धीरे वो बढ़ के आगे चला जाएगा। तो कभी भी हमको कम पैकेज पे सेटिस्फाई नहीं होना है। मैं बहुत सारे लोगों से बात करते रहता हूँ, मुझे इंस्टा पे आता है, फेसबुक पे आता है मैसेज, LinkedIn पे आता है, इवन टॉपमेट पे भी अगर आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हैं तो वहाँ पे भी कनेक्ट कर सकते हो। टॉपमेट पे भी कनेक्ट करते रहता हूँ मैं लोगों से, तो वहाँ से मुझे पता चलता है कि उनके लिए एक नंबर होता है उनके दिमाग में कि इतना से ज़्यादा अब मेरे को शायद नहीं मिलेगा, और यही सबसे बड़ी गलती होती है। तो मैं एक अपने नेगोशिएशन के स्टोरी शेयर करता हूँ। वहाँ पे उन्होंने बोला कि इतना तो मिल ही नहीं सकता। मैंने कुछ नंबर कोट करा था, I think one hundred और one hundred fifty percent, I think hundred percent था कि इलेवन था तो मैंने ट्वेंटी टू ऐसा कुछ नंबर बोला था। तो बोले कि इतना थोड़ी होता है, थर्टी टू फोर्टी परसेंट होता है। तो मैंने बोला उससे ज़्यादा तो मेरे पास ऑलरेडी ऑफर पड़े हुए हैं। तो बोलते हैं कि ओके then will consider. फिर बाद में उनको उन्होंने ये कर दिया, कंसीडर नहीं किया, बट ठीक है। तो मैं यहाँ से ये कहना चाह रहा हूँ कि कभी भी अपने को लिमिट नहीं करना, हमेशा हायर एंड हायर नंबर ही बोलने हैं। मैं स्टार्ट से ही हंड्रेड परसेंट के ऊपर ही नंबर बोलता था या हंड्रेड परसेंट बोलता था। मेरे दिमाग में हमेशा था कि हंड्रेड तो क्रॉस ईजिली करना है मुझे। तो यही होता है कि जब आप अगर एक्सपीरियंस हो तो आपको उस पर डिपेंड करता है कि आपका लास्ट सैलरी क्या मिला था। और दूसरी चीज़ ये भी होती है कि आपने लास्ट में लास्ट जो ऑर्गेनाइजेशन थी वो कौन सी थी एंड वहाँ पे कौन सी प्रोजेक्ट मिली थी। तो काम पे भी बहुत ज़्यादा हमारा डिपेंड करता है कि हमें कितने पैसे मिलने वाले हैं। ऑफकोर्स यहाँ पे तीन चार फैक्टर बता दिया कि काम कौन से कर रहे हैं, कौन सी कंपनी में काम कर रहे हैं, लास्ट विड्रॉन सैलरी क्या है एंड then कौन सी कंपनी में जा रहे हो। तो ये चार पांच फैक्टर्स होते हैं जिस पे कि हमारी सैलरी डिपेंड करती है। अब आते हैं हम फ्रेशर्स के लिए कि यहाँ पे हो सकते हैं बहुत सारे लोग, और बहुत सारे लोग फ्रेशर्स ही होंगे जहाँ तक मुझे लगता है, क्योंकि सारे कमेंट सेक्शन में ज़्यादातर फ्रेशर्स लोग बोलते हैं या फिर जो बोलते हैं कि मैं चार साल से पाँच साल से आ, किसी और फील्ड में था, अभी स्विच कर रहा हूँ data engineering में। तो उनके लिए क्या होगा कि उनको अभी पैसे पे ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए, रादर देन उनको क्या करना चाहिए कि उनको पहले एक कंपनी ले लेनी चाहिए और कंपनी में जब एक साल दो साल का एक्सपीरियंस हो जाए, अच्छी खासी एक्सपोजर हो जाए data engineering फील्ड की, उसके बाद फिर ये सारे गेम स्टार्ट करने चाहिए पैसे वाले, ठीक है। तो यहाँ पे एक अब हम कंपनी वाइज रफ एस्टिमेट देख लेते हैं कि अगर आप सर्विस बेस्ड में जा रहे हो, ऑल्दो कोई फिक्स नंबर नहीं है इसमें, कहीं पे भी जा सकते हो आप, लेकिन आप अगर स्टार्ट कर रहे हो as a beginner, as a freshers, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि 10 लाख के नीचे और 5 लाख के ऊपर आपको इस ब्रैकेट में 5 टू 10 के ब्रैकेट में आपको सर्विस बेस्ड कंपनी देगी। और वहीं अगर प्रोडक्ट बेस्ड में जा रहे हो लेकिन वो फैंसी नहीं है या फिर हाई पेइंग वाली कंपनीज नहीं है, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 10 टू 18 के रेंज में कि यहाँ पे आपको कुछ भी मिल सकता है, 12, 13, 14, 15 कुछ भी मिल सकता है। तो आपको ये हमेशा ध्यान में रखना कि इतना तो कम से कम मांगना ही है, ऐसा नहीं कि आपको लिमिट कर लेना 5 लाख दे दो, 6 लाख दे दो, ऐसा कुछ नहीं होता। जितना ज़्यादा हाई कोट करोगे उतना ज़्यादा हाई मिलने के प्रोबेबिलिटी होगी, ठीक है। अब इसके बाद चलते हैं लास्ट वाले का, जिसका होगा कि फैंजी या जो हाई पेइंग जॉब्स हैं उसके बारे में। तो वहाँ पे जनरली होता है, जैसे गूगल में जाओगे आप तो वो खुद ही आपको एक रेंज होता है, उनके पास हमेशा रेंज होता है कि ट्वेंटी टू थर्टी देने हैं, तो उस रेंज में ही वो लोग काम करते हैं और उसी रेंज में आपको जो मैक्सिमम हो सकता है वो देते हैं। वहाँ पे वो लोग ज़्यादा टैलेंट ढूंढते हैं और पैसे के बारे में कम चिंता करते हैं, मतलब करते हैं ऑफकोर्स करते हैं, उनके पास भी एक बजट होता है, लेकिन वो कम सोचते हैं। तो इस तरह से हो सकता है कि मैंने आपको एक रफ आइडिया दे दिया होगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा वाइड चीज़ है जहाँ पे हम बता नहीं सकते, हर एक कंपनी का नाम नहीं बता सकते कि हर एक कंपनी इतना ये पे करेगी, इतना ये करेगी पे करेगी। तो एक रफ आइडिया दे दिया कि आप एक्सपेक्ट कर सकते हो फाइव टू टेन अगर सर्विस बेस्ड फॉर्म है, अगर प्रोडक्ट है, नॉर्मल प्रोडक्ट बेस्ड फॉर्म है, देन आप टेन टू एटीन एक्सपेक्ट कर सकते हो। और अगर बड़ी कंपनीज हैं, फैंजी है या फिर और भी बड़ी कंपनी हाई पेइंग जॉब्स वाली कंपनी है, तो वहाँ पे आप आराम से 25 के ऊपर एक्सपेक्ट कर सकते हो। ये मैं बता रहा हूँ बिगिनर्स के लिए। एक्सपीरियंस हो तो एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है। जैसे अभी मान लो मेरा 30 है, तो मैं अगर अगली कंपनी में जाऊँगा तो ऑफकोर्स मैं कोट करूँगा 60 70 कुछ भी कोट कर सकता हूँ, या ऐसा नंबर सेलेक्ट करूँगा तो उस केस में केस अलग बन जाती है। तो उसमें क्या होता है कि हमारा लास्ट विड्रॉन सैलरी क्या था उस पर डिपेंड करने लगता है। वीडियो बहुत लंबा हो गया है, टॉपिक बहुत छोटा था, तो आशा करते हैं कि आप लोगों को एक रफ आइडिया मिल गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय।